Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, यह practice नंबर तेरह है। इसी तरह डेली बेसिस में आपको practice करा रही हूँ। मध्य प्रदेश वर्ग two, Uttar Pradesh TGT PGT and UPLTGREAD, BPSC TRE four. जैसा कि अभी मध्य प्रदेश का एग्जाम कब होगा, कैसे होगा, कुछ पता नहीं चल रहा है, बट होगा। एक ही को पकड़ के मत बैठिए, आप तैयारी बस करते रहिए। जब भी समय आएगा आपका लिस्ट में नाम हो, बस तैयारी करते रहेंगे तभी तो आपका नाम रहेगा। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। जो भी गलतियां होंगी हम लोग सब मिलकर सॉल्व करेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे। तो चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है, भारतीय स्कूल खेल प्राधिकरण का गठन कहाँ किया गया था? तो दोस्तों where was the school sport authority of India का गठन कहाँ पे किया गया था? दोस्तों यह school game federation of India S G F I की बात कर रहा है। तो इसकी जो स्थापना हुआ था कर्नाटक में हुआ था और उन्नीस सौ चौवन में किया गया था, याद रखिए। क्वेश्चन नंबर दो है, डिक फॉसबरी जिसने ऊंची कूद में फॉसबरी स्टाइल की खोज की थी किस देश के हैं? तो दोस्तों ये डिक फॉसबरी जो है यूएसए यानी अमेरिका के थे। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा, ये अमेरिका के थे। और उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको सिटी ओलंपिक में इन्होंने ओलंपिक गोल्ड मेडल प्राप्त किया और ये डिक फॉसबरी नया स्टाइल भी खोजा जो है वो आपका हाई जंप की नया टेक्निक, आधुनिक टेक्निक डिक फॉसबरी की खोज इन्होंने डिक फॉसबरी ने किया। ठीक है, तो डिक फॉसबरी ने फॉसबरी फ्लॉप नामक नई टेक्निक को खोजा और इन्होंने उन्नीस सौ अड़सठ ओलंपिक में इसमें जीता और स्वर्ण पदक। और इसमें तिरछा रन होता है जिससे जंपर की पीठ कंधों से पहले क्रॉस बार को पार करती है। जैसा कि दोस्तों जानते हैं कि हाई जंप में आदर्श शैलियाँ कौन कौन सी होती हैं टेक्निक, तो हाई जंप में सीजर्स शैली, western roll technique and straddle roll technique and Fosbury flop, इस चार टेक्निक होते हैं। एंड शॉर्ट पुट में जो प्राचीन शैली है ऑर्थोडॉक्स शैली एंड पेरियोब्राइन एंड आधुनिक शैली में डिस्कोपट शैली है गोला फेंक में। एंड लंबी कूद में हैंग यानी लटकना तकनीक, दूसरा हिचकिक टेक्निक जिसे साइकिलिंग विधि भी कहते हैं, तीसरा शैल टेक्निक। और ट्रिपल जंप में है flat technique, steep technique and मिश्रित टेक्निक जिसे आधुनिक टेक्निक कहा जाता है। इसका वीडियो मैं आसान बनाई हूँ, उसे जाकर देख लीजिएगा एथलेटिक वाले Playlist में।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, रूढ़ गुल्लिक शब्द का किस खेल से संबंध है? तो दोस्तों रूढ़ गुल्लिक जो है एक खिलाड़ी थे, एक फुटबॉल खिलाड़ी, और उन्हीं के नाम पर रूढ़ गुल्लिक शब्द जो है फुटबॉल में जुड़ गया। तो ये आपको फुटबॉल से संबंधित है और ये विश्व के सौ महान फुटबॉल खिलाड़ियों में इनकी गिनती की जाती है। क्वेश्चन नंबर फोर है, सर्किट ट्रेनिंग की संकल्पना किसके द्वारा विकसित की गई थी? The concept of circuit training was developed by. तो दोस्तों यह उन्नीस सौ सत्तावन में एडमसन मॉर्गन के द्वारा खोजा गया था सर्किट ट्रेनिंग। इसके द्वारा ताकत यानी शक्ति सहनशीलता, स्ट्रेंथ एंडोरेंस एंड मांसपेशियों की सहन शक्ति, गति, न्यूरोमस्कुलर समन्वय, लचक, कार्डियोवैस्कुलर धैर्य का विकास होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, ओलंपिक के झंडे पर पांच अलग-अलग रंग के आपस में मिले हुए छल्ले क्या दर्शाते हैं? तो दोस्तों पांच अलग-अलग छल्ले जो है, जैसे कि आप जानते हैं वो डब्लू के आकार का होता है, पांच अलग-अलग छल्ले अंग्रेजी के, और जो नीला, पीला, काला, हरा और लाल कलर का होता है। ये पांचों जो है एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, मतलब जो ये पांच रंग पांच महाद्वीपों के प्रतीक हैं। नीला यूरोप महाद्वीप का प्रतीक, पीला एशिया महाद्वीप का प्रतीक, काला अफ्रीका महाद्वीप का प्रतीक, हरा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का प्रतीक, लाल अमेरिका महाद्वीप का प्रतीक। ये इस तरीके से जुड़े हुए हैं एक दूसरे से। ये दुनिया की एकता को प्रदर्शित करता है, यूनिटी ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया की एकता को प्रदर्शित करता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, 400 मीटर बाधा दौड़ में अंतिम बाधा से समाप्ति रेखा की दूरी क्या होगी? तो दोस्तों 400 मीटर बाधा दौड़ में अंतिम बाधा से समाप्ति रेखा की जो दूरी होती है वह 40 मीटर होती है। याद रखिएगा 40 मीटर। जैसे कि आप जानते हैं बाधा दौड़ जो है 110 मीटर पुरुष और 100 मीटर महिला का होता है एंड 400 मीटर पुरुष महिला दोनों का होता है। तो अगर बाधा दौड़ के बारे में आपको अच्छे से जानना है, शॉर्ट में मैंने टेक्निक के द्वारा वीडियो बनाया हुआ है जो आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। एथलेटिक्स वाले Playlist में जाइए और आप बाधा दौड़ के सभी चीज़ों को डिटेल में देखिए। क्वेश्चन नंबर सेवन है, दर्शन शास्त्री जिन्हें आदर्शवाद का जन्मदाता कहा जाता है, Which philosopher is called the father of idealism? Idealism जो विचारों पर आधारित है, यह इसके जन्मदाता है प्लेटो। कौन है? प्लेटो। प्लेटो एक यूनानी दार्शनिक हैं, जिन्हें आदर्शवाद का जन्मदाता, आइडियोलॉजी के फादर कहा जाता है। ये सुकरात के शिष्य तथा अरस्तु के गुरु थे, याद रखिएगा, ठीक है। सुकरात, प्लेटो, अरस्तु, इस तरीके से याद रखेंगे तो आप भूलेंगे नहीं। सुकरात, प्लेटो, अरस्तु, यानी सुकरात के शिष्य प्लेटो और प्लेटो के शिष्य अरस्तु। और प्लेटो की जो पुस्तक है Republic, the Laws, the Statesman आदि इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं। और जैसे कि आदर्शवाद के जनक प्लेटो है, उसी तरह प्रयोगवाद, एक्सपेरिमेंटलिज्म या व्यवहारवाद के जनक हैं जॉन डीवी एंड यथार्थवाद के जनक हैं अरस्तु एंड प्रकृतिवाद यानी नेचुरलिज्म के जनक हैं रूसो। क्वेश्चन नंबर आठ है, भारतीय शिक्षा आयोग की शुरुआत कब हुई? तो दोस्तों, भारतीय शिक्षा आयोग की शुरुआत जो है अठारह सौ बयासी में हुआ और इसी साल शारीरिक शिक्षा को मान्यता मिली थी, ये भी याद रखिएगा। और यह ब्रिटिश शासनकाल लॉर्ड रिपन के द्वारा अठारह सौ बयासी ईस्वी में भारतीय शिक्षा आयोग की शुरुआत किया गया था, ये भी याद रखिएगा। भारत की शिक्षा व्यवस्था में के संदर्भ में विचार करने के लिए सरकार ने अठारह सौ बयासी में सर विलियम हंटर की अध्यक्षता में एक कमीशन नियुक्त किया। इसे हंटर कमीशन के नाम से भी जाना जाता है अठारह सौ बयासी के शिक्षा आयोग को। क्वेश्चन नंबर नौ है, शारीरिक शिक्षा और खेलकूद के क्षेत्र में फिटनेस ग्राम परीक्षण के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों, फिटनेस ग्राम क्या है शारीरिक शिक्षा खेलकूद के संबंध में, इसके बारे में चार ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें कौन सा कथन सही है देखते हैं। दोस्तों, यह परीक्षण उन्नीस सौ बयासी में कूपर इंस्टीट्यूट टेक्सास यूएसए द्वारा तैयार किया गया था। जो फिटनेस ग्राम है कब तैयार किया था, फिटनेस ग्राम परीक्षण कब तैयार किया गया था? उन्नीस सौ बयासी में। किसके द्वारा? कूपर इंस्टीट्यूट टेक्सास यूएसए के द्वारा तैयार किया गया था, ये सही है। बी है, यह शारीरिक शिक्षा विषय के शिक्षकों के लिए बच्चों की फिटनेस स्तर पर एक रिपोर्ट तैयार करने का एक आसान रास्ता है, तो ये भी सही है। सी है, इसमें हृदय वाहिका फिटनेस, मांसपेशीय क्षमता, शरीर की बनावट, लचीलेपन का परीक्षण किया जाता है, यानी कि cardiovascular fitness, muscular strength, body composition and flexibility को मेजर किया जाता है। ये सभी चीज़ें आपको राइट है, तो उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगर कभी पूछेगा कि फिटनेस ग्राफ का आविष्कार किसने किया, तो अठारह सौ बयासी, उन्नीस सौ बयासी में कूपर इंस्टीट्यूट टेक्सास यूएसए द्वारा किया गया। और किस लिए होता है, तो शारीरिक शिक्षा विषय के शिक्षकों के लिए बच्चों की फिटनेस स्तर का रिपोर्ट तैयार करने का आसान तरीका है। ये क्या क्या मेजर करता है? ये cardio respiratory endurance, muscular fitness and muscular strength, body composition and flexibility की मेजर करता है।
क्वेश्चन नंबर दस है, यहाँ पे आपको मिलान करना है। बास्केटबॉल दोस्तों की जो ग्राउंड की लंबाई चौड़ाई दिया हुआ है, तो बास्केटबॉल की ग्राउंड की लंबाई चौड़ाई जो होती है अट्ठाईस गुणे पंद्रह या अट्ठाईस मीटर लंबा और पंद्रह मीटर चौड़ा होता है। तो यहाँ पे ए का हो जाएगा थ्री। एंड हैंडबॉल की जो होती है आपकी लंबाई चौड़ाई ग्राउंड की चालीस गुणे बीस होती है, तो बी का वन हो जाएगा। एंड खो खो जो है वर्तमान में पहले उनतीस गुणे सोलह थी, अब वर्तमान में सत्ताईस गुणे सोलह हो गया है, तो सी का टू हो जाएगा। इस प्रकार यहाँ पे option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सबसे तेज तैरने की तैरने की तकनीक है, the fastest swimming technique is. तो सबसे तेज तैरने की तकनीक कौन सी है दोस्तों इसमें? तो जैसे कि आप जानते हैं इसमें सबसे तेज तैरने की तकनीक है फ्री स्टाइल। कौन सी है? Free style. अंतर्राष्ट्रीय तैराकी प्रतियोगिता में ये चार तरह की टेक्निक होती है, free style, butterfly, back stroke and breast stroke. इसमें से फ्री स्टाइल सबसे तेज तैराकी तकनीक है। इसके बाद बटरफ्लाई, फिर तीसरा स्थान पर बैक स्ट्रोक, फिर चौथा यानी लास्ट स्थान पर ब्रेस्ट स्ट्रोक का नंबर आता है, याद रखिएगा, ठीक है। एंड क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्न में से कौन सी विशेषता शारीरिक क्रिया करते समय सफल नेता को सर्वोत्कृष्ट तरीके से दर्शाती है? तो शारीरिक क्रिया यानी which of the following characteristics best represents a successful leader while performing physical activities. तो कोई भी फिजिकल एक्टिविटीज हो रहा है तो उस समय जो एक सफल नेता होगा, लीडर होगा, उसका यही कर्तव्य होगा कि जितने भी पार्टिसिपेट किए हैं उन सभी को प्रोत्साहित करे, ठीक है। Encouraging all participants to play, यानी कि सभी प्रतिभागियों को खेलने के लिए प्रोत्साहित करे, ठीक है, हतोत्साहित न करे। क्वेश्चन नंबर तेरह है, बायोमैकेनिक्स के शब्दों में गुरुत्वाकर्षण का हमारे ऊपर क्या असर होता है? In term of biomechanics what is the effect of gravity on us. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं जो गुरुत्वाकर्षण किसे कहते हैं, ये वस्तु को अपनी तरफ आकर्षित करता है। एंड सेंटर ग्रेविटी ऑफ पॉइंट कहाँ पे होता है? जो भी वस्तु होता है, चीज़ें होती हैं, जहाँ पे वस्तु का समस्त भार कार्य करता है, केंद्र बिंदु होता है, वहीं पे गुरुत्वाकर्षण बल सबसे ज़्यादा काम करता है। तो इसके ऊपर भार का असर पड़ता है, याद रखिएगा। जहाँ पे सेजिटल, फ्रंटल, हॉरिजॉन्टल तीनों प्लेन आके मिलती हैं, उसे हम सेंट्रल ग्रेविटी ऑफ पॉइंट या कार्डिनल पॉइंट का पॉइंट कहते हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। और जिस पर वस्तु, किसी वस्तु का व्यक्ति का प्रभावी भार केंद्रित होता है, उसे गुरुत्वाकर्षण बिंदु कहते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, जो सेंट्रल ग्रेविटी पॉइंट होती है महिलाओं का पुरुषों से नीचे होता है, एंड क्योंकि जो महिलाओं का जो हिप वाला भाग होता है वो ज़्यादा चौड़ा होता है, एंड जिसका ग्रेविटी पॉइंट सीजी पॉइंट जितना नीचे होगा वो संतुलन में उतना ही अच्छा होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि नायडू ट्रॉफी संबंधित है, Naidu trophy is related to. तो दोस्तों नायडू ट्रॉफी जो होती है वो शतरंज यानी चेस से रिलेटेड है, जबकि सी के नायडू ट्रॉफी किससे संबंधित है? क्रिकेट से। सिमिलर है, कंफ्यूज मत होइएगा, नायडू ट्रॉफी शतरंज से and C K Naidu trophy cricket से। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किस हेपेटाइटिस बीमारी का वायरस सीधे संपर्क से उत्पन्न होता है? Which hepatitis disease virus is caused by direct contact. तो दोस्तों ये होता है हेपेटाइटिस ए, जो डायरेक्ट कॉन्टैक्ट से होता है। ये वायरस यानी कि विषाणु द्वारा फैलने वाला रोग है। जब कभी जो है इसका जो है वायरस दूषित भोजन और पानी के अंतर्ग्रहण या संक्रमित व्यक्ति के साथ सीधे संपर्क के माध्यम से फैलता है, ठीक है। जैसे कि हम संक्र-, संक्रमित हैं तो अगला व्यक्ति भी हमसे संक्रमित हो जाएगा। जैसे कि आप जानते हैं जो ये पीलिया, हेपेटाइटिस पीलिया को ही कहा जाता है, जॉन्डिस भी कहा जाता है इसको। जैसे कि किसी के कारणवश या वायरस से संक्रमित होने पर जो हमारा लीवर होता है, यकृत होता है, वह फेल हो जाता है या कार्य अच्छे से नहीं कर पाता है, जिससे जो, अ, मृत आरबीसी जो होता है उससे जो है जो बिलिरुबिन और बिलिवर्डिन का निर्माण करता है यकृत, वो इसके संक्रमित होने से या अनकॉन्शियस बहुत ज़्यादा आरबीसी का निर्माण होने लगता है या बहुत ज़्यादा आरबीसी बढ़ने लगते हैं, जिससे बहुत ज़्यादा मात्रा में जो है बिलिरुबिन का निर्माण होने लगता है या पित्तरस का निर्माण होने लगता है, और जिससे जो है लीवर यानी यकृत का जो क्षमता होती है या रक्त से बिलिरुबिन या पित्तरस को अलग करने की, वो खत्म हो जाती है, और जिससे पूरे रक्त में पित्तरस यानी कि बिलिरुबिन जो है वो प्रवाहित होने लगता है, जिससे पूरा शरीर पीला पड़ जाता है। इसी को हम जॉन्डिस या हेपेटाइटिस या पीलिया बोलते हैं। ये कई प्रकार का होता है, hepatitis A B C D, जिसमें हेपेटाइटिस ए जो होता है वो डायरेक्ट कॉन्टेक्ट से उत्पन्न हो जाता है।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, खेल सामग्री के चयन के चयन में सबसे अधिक ध्यान रखने वाला कारक है। The most important factors selecting sports equipment equipment. तो दोस्तों कोई भी स्पोर्ट इक्विपमेंट यानी खेल उपकरण आप खरीद रहे हैं, सबसे पहले आप देखेंगे उसकी गुणवत्ता कैसा है, ठीक है, उसकी क्वालिटी पर ध्यान देंगे, ठीक है। और स्पोर्ट इक्विपमेंट ही नहीं, कोई भी चीज़ खरीदते समय उसकी क्वालिटी पर ध्यान देना चाहिए। एंड क्वेश्चन नंबर सत्रह है, ज़्यादातर मांसपेशियां जो कूल्हे की जोड़ को गति प्रदान करती हैं उनके उद्गम होता है। Most of the muscles that move the hip joint originate from, तो वे कहाँ से ओरिजिनेट होती हैं, यानी उसका उद्गम कहाँ से होता है दोस्तों? इन सभी का उद्गम होता है पेल्विक से, यानी कि हिप से, श्रोणी से। जैसा कि आप जानते हैं, आगे चल के मैं बताऊंगी इससे संबंधित जो पेल्विक की जो हड्डियाँ मसल्स होती हैं वो तीन मसल से बनकर बना होता है ग्लूटियस मसल्स, जिसमें से तीन मसल्स होती हैं, gluteus maximus, gluteus medius, gluteus minimus. जो ग्लूटियस, ग्लूटियस मैक्सिमस होती है वो शरीर की सबसे बड़ी यानी लार्जेस्ट मसल्स होती है, और जो ग्लूटियस मिनिमस होती है वो कुल्हे की सबसे छोटी या सबसे गहरी मसल्स होती है। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन BPSC TRE थ्री में पूछा हुआ था, ठीक है। तो शरीर की सबसे बड़ी जो मसल्स होती है ग्लूटियस मैक्सिमस होती है, और कुल्हे की सबसे बड़ी पूछेगा तो भी आपका ग्लूटियस मैक्सिमस होगा, लेकिन कुल्हे की सबसे छोटी मसल्स पूछेगा तो ग्लूटियस मिनिमस, ठीक है। जिसकी मिनिमस का मतलब ही तो होता है छोटा, अब मैक्सिमस का मतलब ही होता है ज़्यादा, ठीक है। तो ग्लूटियस, ग्लूटियस मिनिमस जो है कुल्हे की सबसे छोटी वह सबसे गहरी मसल्स होती है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, खाने के अस्वास्थ्यकर तरीके से इनमें से क्या नहीं होता है? Which of the following is not caused by unhealthy eating habit. तो दोस्तों अनहेल्दी ईटिंग हैबिट यानी अस्वास्थ्यकर तरीके से आपका एनीमिया होता है, दंतीय क्षरण होता है, मोटापा होता है, बढ़ा एड्स नहीं होता। एक इस अन्य कारण से होता है, जैसे कि असुरक्षित यौन संबंध और रक्तदान से एंड माता के गर्भ से बच्चे में हो जाता है। बस तीन ही कारण होते हैं, चौथा कोई कारण नहीं होता है और सब अफवाह होते हैं, ठीक है। तो ये आपका संक्रमणकारी वायरस द्वारा फैलने वाला रोग है एड्स। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि सबसे बड़ी मांसपेशी कौन है? द लार्जेस्ट मसल्स इज, तो लार्जेस्ट मसल्स पूछेगा बॉडी का तो वह है हमारा ग्लूटियस मैक्सिमस, हमारे कुल्हे की, ठीक है। लार्जेस्ट मसल्स कौन सी है? ग्लूटियस मैक्सिमस हमारे कुल्हे की, जो सबसे शरीर की बड़ी मसल्स होती है। और सबसे लंबी मसल्स हमारे शरीर की कौन होती है? तो सार्टोरियस। सबसे छोटी मसल्स हमारे शरीर की कौन सी होती है? हमारे कान की स्टेपीडियस। सबसे मजबूत मसल्स हमारे शरीर की कौन सी होती है? जो हमारे निचले जबड़े यानी कि मैंडिबल हड्डी पर, मैंडिबल हड्डी जैसे सबसे मजबूत हड्डी भी होता है, और उसी पर लगा हुआ मैसेटर मसल्स जो होता है, निचले जबड़े का मैसेटर मसल सबसे मजबूत मसल्स होती है, ठीक है। इस प्रकार ग्लूटियस मैक्सिमस सबसे बड़ी मसल्स होती है हमारे शरीर की, और कूल्हे की सबसे छोटी मसल्स होती है ग्लूटियस मिनिमस, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, प्रथम विश्व कप एथलेटिक चैंपियनशिप कहाँ आयोजित की गई थी? Where was the first world cup athletics championship held? तो दोस्तों प्रथम वर्ल्ड कप एथलेटिक चैंपियनशिप जो है वह उन्नीस सौ तिरासी में फिनलैंड के हेलसिंकी में हुआ था, ठीक है। कहाँ कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरासी में फिनलैंड के हेलसिंकी में हुआ था। जैसे कि विश्व एथलेटिक्स संघ चैंपियनशिप यानी I A A F international association of athletics, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ बारह में हुआ था, याद रखिएगा इसको भी। और इसका मुख्यालय उन्नीस सौ बारह में स्टॉकहोम स्वीडन था, बट उन्नीस सौ तिरानवे में चेंज कर दिया गया मोनाको। और लेकिन वर्तमान में I A F international athletic federation का नाम बदल करके दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में वर्ल्ड एथलेटिक एन डब्ल्यू ए कर दिया गया है। जबकि भारतीय जो नेशनल एथलेटिक्स संघ है, भारतीय ओलंपिक एथलेटिक्स संघ, उसकी स्थापना उन्नीस सौ छियालीस में बंगलौर में किया गया था, ठीक है। यानी एथलेटिक फेडरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना उन्नीस सौ छियालीस बंगलौर में हुआ था, और वर्ल्ड एथलेटिक जो है वो उन्नीस सौ बारह में। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, ब्रिटानिया अमृतराज टेनिस एकेडमी किस राज्य में स्थित है? Britannia Amritraj tennis academy is located in which state? तो दोस्तों इसका मैं करेक्ट आंसर मुझे एकदम नहीं पता है, यानी कि डाउट है इसमें, बट बुक में इसका आंसर दिया हुआ है तिरुवनंतपुरम केरल में स्थित है, ठीक है। अगर आपको एग्जैक्ट आंसर इसका पता होगा तो आप इसको कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और यही आंसर है तो भी कहिएगा कि यही आंसर है, केरल ही, तिरुवनंत तिरुवनंतपुरम केरल में स्थित है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, कोशिका के चारों तरफ, कोशिका चारों तरफ से घिरी होती है। तो दोस्तों यही हो गई हमारी कोशिका, इसमें बीच में केंद्रक होता है, ठीक है। इसमें बीच में साइट साइटोप्लाज्म कोशिका द्रव्य भरा रहता है, और केंद्रक के अंदर जो है केंद्रक द्रव्य न्यूक्लियोप्लाज्म भरा रहता है। इन दोनों को मिला करके हम कहते हैं कोशिका द्रव्य, क्या कहते हैं? जैव द्रव्य, इसको कहते हैं हम जैव द्रव्य, ठीक है। ये आपका कोशिका द्रव्य हो गया, ठीक है।
और ये जो हमारा हो गया आपका प्लाज्मा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है, या कोशिका झिल्ली। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। कोशिका चारों तरफ से किससे घिरी होती है? तो दोस्तों कोशिका चारों तरफ से प्लाज्मा झिल्ली यानी सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा लेमा या कोशिका झिल्ली, सबका एक ही नाम है, से घिरी रहती है, जिसके अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे कोशिका अंग रहते हैं और कोशिका के अंदर जो भरा रहता है उसे हम जैव द्रव्य कहते हैं, याद रखिएगा। और वो जो द्रव्य होती है वो प्रोटीन तथा लिपिड की बनी होती है। इसका मुख्य कार्य कोशिका की सुरक्षा और रासायनिक द्रव्यों का आवागमन करना होता है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, कोशिका के अंदर गाढ़ा तरल पदार्थ होता है जिसे हम क्या कहते हैं? अभी जस्ट मैं बताई दोस्तों, ये आपका कोशिका है, ये बीच में आपका केंद्रक है, ठीक है, एक, एक कोशिका झिल्ली है। तो इसमें जो आ, पूरी कोशिका में भरा रहता है उसे हम जैव द्रव्य कहते हैं। तो इसमें जो भरा हुआ है कोशिका झिल्ली और केंद्रक के बीच, इसको हम कोशिका द्रव्य कहते हैं। क्या कहते हैं? कोशिका द्रव्य। और इसे हम कहते हैं केंद्रक द्रव्य। इन दोनों को मिला करके हम कहते हैं जैव द्रव्य। क्या कहते हैं? जैव द्रव्य। याद रखिएगा, पूरी कोशिका में क्या भरा रहता है? तो जैव द्रव्य। यहाँ पे जैव द्रव्य के हम प्रोटोप्लाज्म कहते हैं और कोशिका द्रव्य को हम साइटोप्लाज्म कहते हैं। दोनों एक ही चीज़ है, बट नाम अलग-अलग से हम पुकारते हैं। तो कोशिका के अंदर जो गाढ़ा तरल पदार्थ भरा रहता है उसको हम साइटोप्लाज्म कहा जाता है, यानी कि कोशिका द्रव्य कहा जाता है, जो पानी और प्रोटीन से मिलकर बना होता है। ठीक है, प्रोटीन और लिपिड से बना होता है। ठीक, एंड क्वेश्चन नंबर चौबीस है, पुगलिस्ट को और किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों पुगलिस्ट जो है बॉक्सर खिलाड़ी को कहा जाता है, याद रखिएगा, पुगलिस्ट जो है बॉक्सर खिलाड़ी को कहा जाता है। बॉक्सर का दूसरा नाम पुगलिस्ट है। किसके खिलाड़ी को क्या बोला जाता है, इसका मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप जरूर देख लीजिए उस वीडियो को। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, एक छोटा बच्चा किसकी कमी से साइकिल नहीं चला पाता है? तो दोस्तों एक छोटा बच्चा में समस्त अंगों का विकास अच्छे से नहीं होता, यानी वो परिपक्व नहीं होता है, यानी कि परिपक्वता की कमी से साइकिल नहीं चला पाता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, टी ऑफ शब्द का किस खेल में से जुड़ा हुआ है? तो दोस्तों टी ऑफ शब्द जो होता है वह गोल्फ से संबंधित है। किससे संबंधित है? गोल्फ खेल से संबंधित है। टी ऑफ शब्द गोल्फ से संबंधित है। गोल्फ जो है बाल को टी यानी टी के आकार का छड़ी होता है जिसे बाल रखी जाती है से हिट करना टी ऑफ कहलाता है। इसका प्रयोग प्रत्येक होल के पहले स्ट्रोक के लिए किया जाता है।
ठीक है, यानी टी आप शब्द गोल्फ से संबंधित है। टी के आकार की छड़ी से बाल को होल तक पहुंचाया जाता है। गोल्फ के मैदान को टीइंग ग्राउंड कहते हैं। इसमें नौ या अठारह होल होते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, कोशिका के किस भाग को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है? Which part of the cell is called the protein factory. दोस्तों आप जानते हैं राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। राइबोसोम को हम क्या कहते हैं? प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं। और इसकी खोज जो है पैलेट ने उन्नीस सौ पंचानवे में किया था राइबोसोम की खोज। यह राइबोसोम दो प्रकार का होता है, सत्तर एस यानी कि प्रोकैरियोटिक जिसमें केंद्रक नहीं होता बीच में, और अस्सी एस यानी यूकैरियोटिक जिसमें केंद्रक होता है। इसको प्रोटीन संश्लेषण की इकाई व कोशिका की प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है कि विश्व शारीरिक शिक्षा कांग्रेस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Where is the headquarters of World Physical Education Congress located? तो दोस्तों यह जो है लोकेटेड है अमेरिका में, ठीक है, अमेरिका के वर्जीनिया में इसका मुख्यालय है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि एक पेशी संकुचित होती है लेकिन कोई गति नहीं होता, इस स्थिति को किसके रूप में जाना जाता है? A muscles contracts but there is no movement, this condition is known as. तो दोस्तों इस कंडीशन को हम किस नाम से जानते हैं? तो जहाँ पे आइसो मतलब सेम, मैट्रिक मतलब गति, सेम आइसो मतलब सेम, मैट्रिक मतलब लंबाई, यानी सेम लंबाई होती है, उसमें कोई चेंज नहीं होता। जैसे दीवार को धक्का मारना, दीवार के सहारे बैठना, ये सभी चीज़ें आपकी होती हैं आइसोमेट्रिक कंट्रक्शन में, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट होगा। आइसोटोनिक में क्या होता है? छोटी बड़ी दोनों होती है, दो प्रकार का होता है आइसोटोनिक, कंसेंट्रिक, इसेंट्रिक। छोटी होती है तो कंसेंट्रिक, बड़ी होती है तो इसेंट्रिक। आइसोकाइनेटिक क्या होता है? सेम गति होता है, मशीनों की सहायता किया जाता है, पानी वाले खेल में ज़्यादा किया जाता है, जैसे रोइंग, तैराकी आदि। क्वेश्चन नंबर तीस है, शीतकारी क्या है? What is cooling? दोस्तों शीतकारी एक प्राणायाम है जिसमें दोनों दांतों को बंद करिए और उधर से जीभ से सटा करके दांतों के और जीभ के द्वारा सांस लिया जाता है, अंदर भरा जाता है और मुंह बंद करके उसके बाद नाक से सांस छोड़ा जाता है। ये गर्मियों में करने के सबसे अच्छा होता है, इसमें शरीर को शीतलता प्रदान करती है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, आदर्श धावन पथ माना जाता है। तो आइडियल रनिंग ट्रैक जो है चार सौ मीटर का होता है, आप सबको पता है।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, निम्न में से कौन सा खेल प्राधिकरण का सिद्धांत नहीं है? खेल प्रशिक्षण का दोस्तों, which of the following is not a principle of sport training. तो दोस्तों स्पोर्ट ट्रेनिंग का इसमें कौन सा भाग नहीं है? तो यहाँ पे इंक्रीजिंग लोड यानी कि भार की बढ़ोतरी है, प्रशिक्षण की बारंबारता यानी बार बार अभ्यास करना, फ्रीक्वेंसी ऑफ ट्रेनिंग है, कंटिन्यूटी यानी निरंतरता, ये सभी खेल प्रशिक्षण स्पोर्ट ट्रेनिंग का भाग है, बट क्रिया की मितव्ययिता नहीं है। ठीक है, इकोनॉमी ऑफ एक्शन यानी कि क्रिया की मितव्ययिता नहीं है, क्योंकि क्रिया करना, एक्टिव रहना, ये तो फिजिकल फिटनेस के बाद होती है, फिजिकल ट्रेनिंग की। और यहाँ पे क्रिया की मितव्ययिता कैसे हो सकता है? क्रिया की मितव्ययिता मतलब होता है कम करना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, उत्कृष्ट एथलीटों में जैसे कुछ सामान्य व्यक्तित्व गुण होते हैं। What are some common personality traits of outstanding athlete. दोस्तों जो उत्कृष्ट एथलीट होते हैं उसमें काम करने का तरीका, उसके कौशल, उसके मानसिक सामर्थ्य, इस सभी जो है सामान्य व्यक्तित्व गुण होते हैं जो उत्कृष्ट हाई लेवल के एथलीट होते हैं, और यही अन्य एथलीटों से इनको भिन्न बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, डॉक्टर केनेथ कूपर किसके व्याख्याता हैं? दोस्तों यहाँ पे हार्वर्ड स्टेप टेस्ट जो होती है इसके व्याख्याता तो या इसके जो प्रारंभ करने वाले थे लूसियन ब्रोहा उन्नीस सौ तिरालीस में कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस को मेजर करने के लिए। ठीक है, तो ये है नहीं, ठीक है, ये आपका गलत है। और जो आपका जेसीआर टेस्ट है ये उन्नीस सौ सैंतालीस में जेसीआर टेस्ट को ब्रेंथ ई फिलिप्स ने बनाया था, और इसमें जे सी आर, जे से जंपिंग, सी से रनिंग, चिनिंग, आर से रनिंग होता है। जम, जे से जंपिंग यानी वर्टिकल जंप, जो muscular power of leg, explosive power of leg को मापता है। सी से हो जाता है चीनिंग यानी चिन अप, जो शोल्डर एंड का स्ट्रेंथ एंड्योरेंस मेजर करता है, आर्म एंड शोल्डर का। आर से होता है रनिंग यानी शटल रन, जो स्पीड एंड एजिलिटी को मेजर करता है। ठीक है, और यहाँ भी बचा क्या, बारह मिनट दौड़ या पद यात्रा प्रशिक्षण, यानी कि बारह मिनट रनिंग और वॉकिंग ट्रेनिंग। ठीक है, इसको खो, इसको खोजे थे डॉक्टर केनेथ कूपर, कप, कूपर। ठीक है, डॉक्टर केनेथ कूपर ने इसको खोजा था। कब खोजा था दोस्तों ये भी पूछ सकता है। तो बारह मिनट रन या रन वॉक जो है डॉक्टर केनेथ कूपर उन्नीस सौ सत्तर में खोजा था, जो कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस को मेजर करता है। और फिर इन्होंने डॉक्टर केनेथ कूपर ने उन्नीस सौ बयासी में बारह मिनट स्विमिंग, बारह मिनट साइकिलिंग और बारह मिनट जॉगिंग परीक्षण को खोजा था और जो सब मैक्सिमल एरोबिक क्षमता को मापने के लिए बनाया था। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, निम्न में से कौन प्राणायाम नहीं है? Which of the following is not a pranayama. तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कपालभाति, अनुलोम विलोम, उज्जाई, ये तीनों प्राणायाम हैं, बट कुंजल जो है ये प्राणायाम नहीं है। कपालभाति षटकर्म में भी आ, आ जाता है, याद रखिएगा, लेकिन यहाँ पे प्राणायाम में आएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, निम्न में से कौन सा प्राणायाम नहीं है? तो उज्जाई है, सूर्य भेदन है, शीतली है, बट नौली नहीं है, क्योंकि नौली क्या है? नौली जो है षटकर्म के अंतर्गत आता है। षटकर्म जिसे हम शुद्धि क्रियाएं कहते हैं, जिसमें छह क्रियाएं आती हैं, नेति, धोती, नौली, वस्ती, त्राटक, कपालभाति। जो नेति होती है वो नासिका द्वार को साफ व स्वच्छ बनाने की क्रिया होती है। इसमें जल नेति तथा सूत्र नेति का प्रयोग होता है। दूसरा होता है धोती, यह स्वच्छ क्रिया का क्रमवार है। यह मुंह से गुहा तक की आमाशय नली को साफ किया जाता है। ठीक है, याद रखिएगा किससे क्या होता है। धोती से आमाशय नली को साफ किया जाता है। फिर नौली, जैसे आप जानते हैं दाया, दाया नली बाया नौली, यानी कि पेट को घुमाया जाता है, तो उदर के अंगों की मालिश करके मजबूत बनाता है, जैसे कि नौली क्रिया आप जानते हैं। चौथा होता है बस्ती, यानी कि ब से बस्ती, ब से बड़ी आंत, यानी बड़ी आंत यानी लार्ज इंटेस्टाइन को धोने व मजबूत बनाने का काम करता है, जिसे आप एडिमा भी नाम सुनते होंगे, एडिमा दिया जाता है। ठीक है, बड़ी आंत को साफ करने के लिए। पांचवा होता है कपालभाति, मस्तिष्क के अग्रभाग को पवित्र करने की सांस लेने की क्रिया है कपालभाति। छठा होता है त्राटक, जो एक बिंदु या वस्तु पर लगातार देखने का व्यायाम जिससे केंद्रित करने की यानी एकाग्रता शक्ति बढ़ती है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, नौली का संबंध है, अभी जस्ट मैं बताई हूँ, ये षटकर्म यानी कि शुद्धि क्रिया से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, योग करने वालों के लिए किस प्रकार का भोजन सबसे अच्छा होता है? Which type of food is best for yoga particip practitioners. ठीक है, तो दोस्तों योगा करने वाले के लिए सबसे बेस्ट होता है सात्विक भोजन। सात्विक भोजन केवल योगा करने वाले के नहीं, ऑल पर्सन के लिए अच्छा होता है। सात्विक भोजन सभी के लिए अच्छा होता है, याद रखिएगा, क्योंकि सात्विक भोजन के करने के पश्चात मन शांत और निर्मल रहता है।
क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, शारीरिक बनावट एक महत्वपूर्ण आंसर होता है। तो दोस्तों body composition is body composition is an important factor. तो किसका है? मोटर एबिलिटी का कि परफॉर्मेंस रिलेटेड एबिलिटी का कि मोटर स्किल रिलेटेड? तो दोस्तों यह हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस का भाग होता है। जैसा कि आप जानते हैं फिजिकल फिटनेस क्या होता है, daily routine work without any fatigue, daily के कार्य को बिना थकान के संपन्न करना और आपातकाल के लिए अतिरिक्त शक्ति बचाए रखना, इसे फिजिकल फिटनेस कहते हैं। दो प्रकार का होता है, एक हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस, दूसरा motor skill related physical fitness. जो हेल्थ रिलेटेड फिजिकल फिटनेस होता है उसमें पांच क्रियाएं आती हैं, जैसे कि muscular strength, muscular endurance, cardio cardio respiratory endurance, flexibility, body composition. और motor skill related physical fitness के अंतर्गत strength, strength, endurance, flexibility, speed, coordination आता है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन का उनतालीस क्वेश्चन। I hope कि सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइएगा, हम सब मिलकर उसको सॉल्व करेंगे। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए दोस्तों, जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। और डेली बेसिस पे इसी तरह मेरे साथ प्रैक्टिस करते रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।